रामदेरिया के बांकाराम की करंट लगने से दो दिन पहले मौत हो चुकी थी। पारिवारिक स्थिति इतनी कमज़ोर है कि जिसको सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएँगे कि आज भी हमारे समाज में ऐसे परिवार हैं। बांकाराम जब पाँच साल का था तब उसके पिता की डेथ हो चुकी थी। उसकी चार बहनें, उसकी बुज़ुर्ग माँ, तीन छोटे छोटे मासूम बच्चे और उसकी विधवा पत्नी। घर की हालात बहुत ही आर्थिक रूप से कमज़ोर थी और हमने खबर भी चलाई थी अलग अलग सोशल मीडिया पर ये खबरें भी चली कि इस परिवार की मदद करें। तो उसके बाद से टीकू सिंह जी गोदारा भामाशाह और उनकी पूरी टीम यहाँ पर पहुँची है। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा ऐसे भामाशाहों को। हालाँकि पैसे खूब लोगों के पास होते हैं, धन कई लोगों के पास होता है, लेकिन ऐसे परिवारों के पास आना, उनको संबल देना, उनके परिवार के लोगों से मिलना और उनको ये कहना कि हम आपके साथ हैं, आप चिंता मत कीजिए और आर्थिक सहयोग भी करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मैं चाहूँगा कि सभी दर्शक टीकू सिंह जी के लिए इनको धन्यवाद ज़रूर दें। सर, अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि आप खुद यहाँ पर इस परिवार से मिलने के लिए आए। क्या इस परिवार के बारे में सुना, क्या कहना चाहिए?
देखो, ये हमारा फ़र्ज़ था। मैं बाहर से आउट ऑफ इंडिया से कल ही आया था, तो जैसे ही बाड़मेर आया तो यहाँ ग्रुप में ऐसे ही ये मैसेज आया हुआ था, तो हम लोग दोस्त बैठे थे, तो जब ये मैसेज देखा तो हमारा वास्तव में दिल मतलब दहल गया कि ऐसा भी हो सकता है। इस परिवार पे मतलब एक कहर टूटा है। जो ये छोटे छोटे बच्चे हैं, ये सबसे बड़ा बेटा है इस परिवार में, और इसकी दादी है वो बीमार है, और इसके एक छोटा भाई है और एक बहन है। तो ये जब हमने सुना तो हम दोस्तों ने मिलकर एक लाख रुपए का सहयोग देने का हमने निर्णय लिया, और हम सबने एक लाख रुपए इकट्ठा करके हम लोग अभी आए, यहाँ पे एक लाख रुपए दिए। और जब वास्तव में इनका घर और ये सब हमने देखा तो मतलब इतना दुख हो रहा है दिल में, और तो हम कुछ कर नहीं सकते हैं, लेकिन आर्थिक सहायता करने के लिए एक लाख रुपए का हमने सहयोग किया है। और इन बच्चों को जब तक ये पढ़ेंगे तो इनका पूरा खर्चा मैं वहन करूँगा, और जब अच्छा पढ़ेंगे तो अच्छी स्कूल में इनको पढ़ाएंगे, इनको ट्यूशन की ज़रूरत होगी तो वो करवाएं कराएंगे, और इनको कोशिश करेंगे कि भगवान सहयोग करे और इन बच्चों को सफल बनाए, और जो भी खर्चा आएगा वो मैं वहन करूँगा।
सर, मेरी एक आपसे निवेदन भी है कि और भी लोग जो हैं ऐसे परिवारों के लिए मदद करना चाहें, उनकी आपके ओर से क्या मैसेज है, क्योंकि आप एक समाज के आदर्श हैं, आइडल हैं लोग आपके।
देखो, मैसेज तो यही है कि भाई बाकी तो हम कुछ कर नहीं सकते, लेकिन आर्थिक सहायता हमारे को करनी चाहिए। बाकी भी जैसे इस टाइप से अगर कोई परिवार है, कोई वास्तव में नीडी परिवार है, तो उसकी हम लोग को भगवान ने अगर अगर सक्षम बनाया, ज़रूरी नहीं है कि आप सब बराबर की हेल्प करो या ज़्यादा करो, लेकिन जितना बन सके सहयोग अपने को करना चाहिए, और जो नीडी परिवार है एक इंसानियत के नाते अपने को करना चाहिए।
निश्चित रूप से बहुत बड़ी बात कही है कि ऐसे परिवारों की मदद अगर हम मिलजुल के करेंगे तो हमने हमारे आसपास हमारे समाज में कोई भी ऐसा परिवार नहीं रहेगा जो कहीं ना कहीं इस प्रकार से पीछे रहे।
उसमें कोई भी जाति वगैरह ये भी नहीं देखनी चाहिए, उसमें कोई भी जाति का है, गरीब परिवार से है तो वो इंसान है, वो जाति नहीं देखनी चाहिए, अपने को उसकी जितनी हो सके हेल्प करनी चाहिए।
निश्चित रूप से बहुत बड़ी बात कही है। फौजी साहब, क्या सुना था आपने आज सर को लेकर के आप यहाँ पूरी टीम आपकी यहाँ पर पहुँची?
जी, हम बैठे थे तो टीकू सिंह जी ने कहा निश्चित रूप से ऐसे परिवार की अपने को जाकर के मदद करनी चाहिए। तो टीकू सिंह जी ने एक लाख रुपए की मदद की है और इस परिवार के जो छोटे बच्चे हैं बांकाराम जी का एक लड़की और दो लड़के हैं और बूढ़ी माँ है और उनकी विधवा पत्नी है। उनके लिए उन्होंने ये एक लाख रुपए के साथ में बच्चों की पढ़ाई के लिए जो जब तक पढ़ेंगे और जैसा पढ़ेंगे वो खर्चा पूरा उन्होंने वहन किया है।
जी बहुत बड़ी बात की है। आप बताएँ सर, क्या टीम के और आपके जैसे और युवाओं को क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ ये मैं हम कल बैठे थे, कल ही आए थे बाड़मेर, तब ये ग्रुप में देखा, तब बड़े भाई साहब टीकू सिंह जी, धर्मसार फौज साहब, हमने सबने ये सोच के कि भाई अपने ग्रुप में इस परिवार की मदद करनी चाहिए। तो हम सबने वहाँ से मदद की जो राह चलाई है और यहाँ आके जब इस परिवार की आर्थिक स्थिति इतनी कमज़ोर देखी, तब भाई साहब ने कहा कि इस परिवार को जब तक ये पढ़ेंगे इनका खर्चा वहन करेंगे। मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि अपन जो ज़रूरी नहीं है कि हर कोई बड़ी राशि दान करे, पाँच सौ हज़ार जितना भी आज के लिए इस, आज के दिन इस परिवार का सहयोग होगा तो ये परिवार वापस अपने कंधों पे उठ सकता है। बाकी इस परिवार की हालत देखकर मैं सभी भाइयों युवाओं से निवेदन करना चाहता हूँ, अपने पाँच सौ हज़ार दो हज़ार जितने भी हो आप मदद करो इस परिवार की।
बिल्कुल, आप बताएँ सर।
जी बिल्कुल, ये इस परिवार की हालत देख के लग रहा है कि जिनको जितना हो सके उतनी इस परिवार की बढ़ चढ़ के मदद करनी चाहिए। बाकी तो ऊपर वाले को होने को कौन टाल सकता, मगर अपन तो जो हो सके आर्थिक मदद ही कर सकते हैं। सभी से अपील है कि इनकी जितनी हो सके उतनी मदद की जाए।
बिल्कुल, हमारी इस वीडियो का उद्देश्य मात्र इतना है, हमें ये नहीं दिखाना है कि हम लोग, ये लोग जो हैं मदद करने आए, ये उसने इतनी मदद की। उद्देश्य मात्र इतना है कि इनको देख करके ऐसे परिवारों के लिए और लोग आगे आएँ और भामाशाह और जो समाज के जो लोग हैं वो आगे आएँ। बस इस इस प्रकार के वीडियो से प्रेरणा ले, आगे आएँ और उस पीड़ित परिवार की मदद ज़रूर करें। और मैं चाहूँगा कि बांकाराम के छोटे मासूम बच्चों के लिए, उनकी विधवा माँ, बुजुर्ग माँ के लिए, बीमार माँ के लिए, उनकी विधवा पत्नी के लिए सब लोग मदद जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।